हेलो दोस्तो आरके मिक्स इंटर्टेन्मेंट चैनल पर आपका स्वागत है दोस्तो दुनिया में हर दिन का अपना महत्व होता है और हर दिन कोई न कोई दिन मनाया जाता है इसके पीछे उस दिन का हित्यास और महत्व जुड़ा होता है जैसे चार माई इस दिन दुनिया भर में फाइरफाईटर दिवस जिसे इंगलिश में International Firefighters Day बोला जाता है जह दिवस मनाया जाता है इस दिन को मनाने के पीछे का उद्धे से ये होता है कि जो फायर फाइटर हैं उनका सम्मान किया जाए और उन्हें उनके काम के लिए धन्यवाद दिया जाए तरसल अंतराष्ट्य फायर फायर फाइटर डे को पहली बार साल 1999 में मनाया गया था उस वक्त आस्टेलिया के विक्टोरिया स्थित लिंटन की जाड़ियों में आग लगी थी जिसके बाद आग भुजाने के लिए एक टीम वहां गई थी लेकिन विप्रित दिसा से हवा चलते चलने के कारण टीम के पांच सदस से आग में जुलस गए और उनकी मोत हो गई वहीं मौसम विवाग की तरफ से हवा को लेकर कोई भविश्यवाणी नहीं की गई थी लेकिन हवा की वज़े से पांच फायरफाइटर की मोत हो गई इसके बाद हर साल इन सभी के सम्मान में चार मई को अंतराष्टे फायरफाइटर डे मनाया जाने लगा वहीं इस दिन को मनाने के पीछे मुख्य वज़य संत फ्लोरीन है उनकी मरत्यू चार मई को ही थी वे एक संत और फायरफाइटर थे उनके बारे में कहा जाता है कि उनके गाउं में एक बार आग लग गई थी ऐसे में उन्होंने सिर्फ एक बाल्टी पानी से आग भुजा दी थी इसी के बाद यूरोप में हर साल चार मई को इस दिन को मनाया जाने लगा वही बात अगर भारत की करे तो यहां 14 अप्रेल को फायरफाइटर सर्विस डे मनाया जाता है दरसल 1944 को माल वाहग जाज फोर्ट के टेन में आग लगने के कारण 66 सेनिकों की मौत हो गई थी इसके बाद उनके सम्मान में हर साल भारत में 14 अप्रेल को फायरफाइटर सर्विस डे मनाया जाता है तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको इंटरनेशनल फायरफाइटर डे के बारे में पूरी जानकरी अच्छे से दे दियोगी दोस्तों वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो के लाइक करें मैकसिमम से मैकसिमम हर जिके शेयर करें और दोस्तों आग जैसी जोखिम भरे काम में जो ये फायरफाइटर होते हैं कितनी लोगों की जान बचाते हैं कितनी संपत्तिक नुकसान होने से बचाते हैं कैसे अपनी आख जो जान होती है उसको जोखिम में डालते हुई ये काम करते है इनके बारे में आप क्या चखेना चाहेंगे आप लोग हमें कमेंट सेशन में लिख के बताएं और दोस्तो इसी के साथ यदि आप लोग मेरे चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशन के लिए बैल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोज टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके दन्यवाद दोस्तों जय हिंद